चंडिका की जुबान पर शायद उस पल सरस्वती विराजी थी। ब्लैक कैट की पहली बात ही सच होने वाली थी। ला ला ला। क्या रिपोर्ट है? थर्ड आई, पहला पायदान लेडी गागा ने पार कर दिया है। गुड, मतलब अब हमारे आगे बढ़ने का समय आ गया है साथियों। दुश्मन के मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे। हुफ हुफ हुफ। तू बस अपना चश्मा और उखड़ती सांसों को संभाल संजू, बाकी हम संभाल लेंगे। वार कमांडो उसके लिए मदद आने वाली थी, पूरे जोर शोर के साथ आने वाली थी। गड़ गड़ गड़। यह आवाज कैसी है? ऐसा लग रहा है जैसे भूचाल आ रहा हो। वह यह घुसपैठ अनदेखी नहीं गई थी। टेन डेडलिस्ट, डॉक्टर डेडली के बनाए हुए संसार के सबसे विध्वंसक हथियार। मुझे मैडम फॉक्स को इसकी जानकारी देनी होगी। यह तो अच्छा हुआ कि वार ने हर सेक्टर में यह वॉच टावर बनाए हुए हैं और हमने इस सेक्टर के और आसपास के चार सेक्टर्स के वॉच टावर अपने कब्जे में कर लिए हैं। इनका कम्युनिकेशन सिस्टम भी हमने हैक कर लिया है। कुछ ही देर की बात और है, उसके बाद पूरा गर्भगृह हमारे ही कब्जे में होगा। मैडम फॉक्स, हमारे युद्ध बंधकों को छुड़ाने की कोशिश की जा रही है। तो कोशिश नाकाम करो वैम्पायर डॉल, मेरा और अपना समय मत बर्बाद करो। यह कोशिश टेन डेडलिस्ट द्वारा की जा रही है। व्हाट? अपनी पूरी वैम्पायर फोर्स लगा दो। वैम्पायर डॉल, मुझे वो दसों जानवर चाहिए जिंदा। ठीक है मैडम फॉक्स। टेन डेडलिस्ट, यह तो जैकपॉट हाथ लग गया। पर क्या वैम्पायर डॉल इतनी काबिल है कि उन्हें काबू कर सके? मुझे रिस्क नहीं लेनी चाहिए, बैकअप टीम भेजनी होगी। जल्दी करो गाइस, मेरे स्पाइडर सेंसेस खतरा महसूस कर रहे हैं। मेरे पास तो सिर्फ नॉनसेंस है और वह भी खतरा ही महसूस कर रहा है। गागा। लड़की लोग अपना आँख बंद कर ले और अपन को शाहरुख या सलमान समझ ले। यकीन नहीं होता, बोलते हुए जानवर हमें छुड़ाने आए हैं। आंखें बंद करने से पहले ही उन्हें पता है कि तू रंजीत और शक्ति कपूर का कॉकटेल है। बंदर, बकवास बंद कर। हैरान बाद में हो लेना, फिलहाल यहाँ से बाहर निकलते हैं साथियों। टेन डेडलिस्ट यानी संसार के वे चुनिंदा जानवर जिनकी प्राकृतिक प्रतिरोधक व मारक क्षमता को एक पागल वैज्ञानिक ने असाधारण स्तर तक बढ़ाकर उन्हें धरती के सबसे अचूक व मारक हथियार में तब्दील कर दिया है। बाज की नज़र वह देख सकती है जो बाकी किसी भी प्राणी की नज़रें नहीं देख सकती। थर्ड आई की नज़रें वहाँ तक पहुँचती है जहाँ बाज की नज़र भी नहीं पहुँच पाती।
वैम्पायर फोर्स हम पे तीन सेक्टर से हमला कर रही है। इनकी संख्या कितनी है? फ़िलहाल तीन हज़ार है। बस, किसे वार्म अप करना है? मैं जाता हूँ। तू रहने दे भाई, बजूका, हैक, शो और हायाबूसा के साथ मिलकर वार कमांडोज को यहाँ से निकालने की तैयारी कर। मैं और सानिक रास्ता साफ़ करते हैं। मैं तो कब से कांटों पर तेल लगाए बैठा हूँ। याद रखना, उन दसों जानवरों को ज़िंदा पकड़ना है और हमारे भागते हुए कैदियों को भी। एक नीला मेंढक और एक कांटेदार साई। मेरी वैम्पायर फोर्स का सामना करने के लिए ये दो अदने से जानवर आए हैं। मुझे यह वैम्पायर डॉल पसंद आ गई है। मेरी स्किन और इसके कॉस्ट्यूम का कलर मैच कर रहा है। ठीक है, उसे तू रख ले, बाकी पूरी वैम्पायर फोर्स मेरा शिकार। अबे जावे जा, लड़की के पीछे फाइट छोड़ दूँ। वैम्पायर फोर्स में आधे तेरे आधे मेरे। वैम्पायर फोर्स अटैक! देख ले, तेरी नीली तितली बुरा ना मान जाए। Blue dot frog, African rain forest में पाया जाने वाला दुनिया का सबसे छोटा और सबसे जहरीला मेंढक। ब्लू डॉट की त्वचा में मौजूद विष की आधी बूंद भी सैकड़ों लोगों को पल भर में मारने के लिए पर्याप्त थी। डॉक्टर डेडली के खतरनाक एक्सपेरिमेंट ने हरकुलिस की प्राकृतिक शक्ति को असाधारण स्तर तक बढ़ा दिया था। वैम्पायर फोर्स के सोल्जर्स भले ही मैडम फॉक्स के वायरस की बदौलत इंसान नहीं रह गए थे, पर हरकुलिस की त्वचा का घातक जहर उनके शरीर को लकवाग्रस्त करके कटे पड़े की भांति गिरा रहा था। नॉर्थ अमेरिकन पॉर्क्यूपाइन, जिसके कांटे शरीर पर धंसते ही सैकड़ों सैकड़ों तथ्यों के एक साथ काटने जितनी पीड़ा देते हैं, अपने शिकार को कई घंटों के लिए लकवाग्रस्त कर देते हैं। शक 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 शक। सैनिक के शरीर से निकलने वाले कांटे किसी आम शाही से हज़ारों गुना अधिक घातक थे। अपने शिकार के शरीर को छलनी की तरह भेद कर आर पार हो रहे थे। अत्याधुनिक हथियारों और मैडम फॉक्स के खतरनाक वायरस से लैस वैम्पायर फोर्स भी इनके सामने नहीं टिक पाई। यकीन नहीं आ रहा, इतने छोटे से दो जानवर मेरी पूरी वैम्पायर फोर्स का खात्मा कैसे कर सकते हैं। साइज़ पर मत जाओ बेबी, इंटेंसिटी देखो। हुफ, बेहुदा मेंढक। फ्रॉग एंड द प्रिंसेस खानी की तरह मुझे भी किस करके राजकुमार बना दो ना प्रिंसेस। टेन डेडलिस्ट की दूसरी यूनिट युद्ध बंदियों को आज़ाद कराने का काम कर चुकी थी। आ जाओ वीडियो लोग। आप लोगों के पकड़े जाने के बाद से पूरा गर्भगृह में भीषण गृह युद्ध छिड़ा हुआ है साथियों। हर सेक्टर में कोई ना कोई विलन बगावत कर रहा है। हमें पहले ही इस बात का अंदेशा था कि गर्भगृह के भीतर विश्व आबादी को एक साथ संभाल पाना आसान नहीं होगा।
पर तब हम यह नहीं जानते थे कि ब्रह्मांड रक्षक हमारे साथ नहीं होंगे। बुरी खबरों की सूची यही यही नहीं थमी है। वॉर हेडक्वार्टर में बुरी खबरों की सूची अभी और लंबी होने वाली है। तुम सबकी मौत के साथ। सुप्रीमा, आखिरकार अपनी किलर लीग के साथ तू दोबारा यहाँ पहुँच ही गई। मुझे तो आना ही था। हाथ आए शिकार को ऐसे ही कैसे जाने देती? तुम लोगों की ज़रूरत वार को हथियार डालने पर मजबूर करने के लिए पड़ने वाली है। वैसे भी गर्भगृह पर सुपर विलेंस का वर्चस्व स्थापित होना महज वक्त की बात है। नक्षत्र की मौत के बाद वॉर अपनी हिम्मत और हमारे खिलाफ जंग दोनों ही हार चुकी है। व्हाट? यह नहीं हो सकता। नक्षत्र नहीं मर सकता। हा हा हा। फेस it चीता, नक्षत्र मर चुका है। और अगर तुम लोगों ने सीधी तरह सरेंडर नहीं किया तो तुम लोगों को मैं पर्सनली नक्षत्र के पास पहुंचाऊंगी। ऊपर जाकर अपनी संवेदनाएं व्यक्त कर लेना। रेट रेट रेट। गोलियां चली जरूर, पर एक भी अपने निशाने तक नहीं पहुंची। टारीपीडो टारपीडो की अभय कवच रूपी खाल से टकराकर सभी गोलियां कांचों की तरह छितरा गई। संवेदनाओं की जरूरत तुम्हें पड़ेगी जब मेरा यह पालतू पप्पी तुम्हारी गिलर रीक को कालीन की तरह बिछाकर उस पर जॉगिंग करेगा। मैडम फॉक्स पहले ही तुम डेडलिस्ट के बारे में हमें इन्फॉर्म कर चुकी हो। यह पिंजरा खास तुम्हारी शक्तियों को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। इस दुनिया में अब तक ऐसी कोई धातु नहीं बनी जिसे मेरी सूंड गन्ने की तरह मरोड़ ना सके। यह धातु इस दुनिया की नहीं है हाथी, लाख जोर लगा ले, इसे नहीं तोड़ सकता तू। हुफ, यह तो टस से मस नहीं हो रहा। लेजर एज के पंजे जिनसे घातक तलवार शायद दुनिया में दूसरी कोई नहीं, ऐसी कोई सतह नहीं जिसे लेजर एज के पंजे फाड़ ना सके। असंभव, मेरे पंजे भी इस पर खरोच नहीं डाल पा रहे। कहते हैं कि अगर शेर की गर्दन हाथ में आ जाए तो समझो शेर तुम्हारी मुट्ठी में आ गया। यह ले, आ गई तेरी गर्दन मेरी मुट्ठी में। प्ले बहुत बकवास कर रही है ये बदतमीज औरत, इसे सबक सिखाना ही होगा। मेरा एक स्पर्श इसके सारे कसबल ढीले कर देगा। संभल कर रेडी गागा, तू लाख तुर्रम खान से पर है तो एक टेरेंट्यूला ही, और तेरी प्रजाति की मकड़ियों को की प्राकृतिक शत्रु होती है ठंड, जो कि उन्हें शिथिल करके सुप्तावस्था में पहुंचा सकती है। यह कंप्रेस्ड नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण तुझे इस कदर जमा देगा कि ना तेरा हिप्नोटाइज करने वाला संगीत बाहर निकलेगा और ना ही तेरे जाले। यह क्या हो रहा है? अपने साथी लोग पिट ले रहे हैं, पिट रहे लें। तुम लोग चीता और बाकियों को लेकर यहाँ से फौरन बाहर निकलो। मैं इस गंजी को संभालता हूँ। आजा गेंडे, अब तेरी ही बारी।
थ्लॉम! यह ट्रांसपेरेंट अनब्रेकेबल गिलास भी उसी धातु से बना है, जिससे तुम्हारी साथियों को जकड़े हुए पिंजरे और क्लैंप बने। यह आवाज़ कैसी? वो आ गया, देखो देखो वो आ गया। उड़ता हुआ मगरमच्छ। सुप्रीमा यकीनन पूरी तैयारी के साथ आई थी, लेकिन उसकी कोई भी तैयारी ऐसी नहीं थी जो उसे उड़ते हुए क्रशर से बचा सके। छाम! बड़ा बकर बकर कर रही थी। अब समझ आ गया होगा कि मेरा नाम क्रशर क्यों है। सुप्रीमा के धाराशाही होते ही किलर लीग का हौसला टूट गया था। रही रही सही कसर हरकुलिस और सैनिक के आगमन ने पूरी कर दी। अपना मोर्चा तो मार लिया हमने। शुक्र मनाओ कि टकली आंटी के पास ही पिंजरे और क्लैम्प की चाबी मिल गई, वरना यह पोर्टेबल चिड़ियाघर के साथ पोर्टेबल चिड़ियाघर साथ लेकर चलना पड़ता। वार ने एक मोर्चा फतेह कर लिया था। गर्भगृह विभिन्न सेक्टर्स में वॉर कमांडोज और सुपर विलन्स के बीच जंग अब भी जारी थी। गर्भगृह के विभिन्न सेक्टर्स में अधिकतर सुपर विलन्स एक साथ संगठित होकर काम कर रहे थे, पर कुछ ऐसे भी थे जो अकेले ही अपना वर्चस्व स्थापित करने में लगे थे। एक से दो, दो से दो और दो सौ से दो हजार। देख चमचे, देख, मुझसे बड़ा एनवायरमेंट लिस्ट कोई ना हुआ होगा धरती के गर्भ में भी। देख चमचे देख, मुझसे बड़ा एनवायरमेंट लिस्ट कोई ना हुआ होगा धरती के गर्भ में भी दुनिया हरी भरी कर रहा है ग्रीन माम्बा। <laughs> और यहाँ आपकी हरियाली उजाड़ने में हरे हरे लड़ाके डड्डू भी नहीं आने वाले आका। लेकिन आपने इन्हें अपने जैसा हरा करेला कैसे बना दिया आका? जबान संभाल चमचे, वरना तुझे तौरी बना दूंगा कड़वी बोली, कड़वी वाली। बहू रहम करो बॉस आका, पर यह आपने किया कैसे? ग्रीन माम्बा और चमचे के बारे में अधिक जानकारी के लिए पढ़े nagraj, ध्रुव और फाइटर टोट्स का मल्टी स्टेरार सुपर विशेषांक फाइटर टोट्स, फाइटर टोट्स की प्रथम कॉमिक्स। मेरी जहरीली माम्बा फुंकार इनके नथुनों से होते हुए इनके सेरिब्रल कॉर्टेक्स को अपने कब्जे में ले रही है। अब जब तक इनके दिमाग पर हमारी यह हरी धुंध छाई रहेगी तब तक ये मेरे गुलाम रहेंगे। साथ ही ये सभी मेरी तरह ही माम्बा फुंकार छोड़ सकते हैं और इनकी माम्बा फुंकार जिसे भी अपनी चपेट में लेगी वह भी इनकी तरह ही मेरा गुलाम बन जाएगा। हा हा हा। मुबारक हो आका, कंपी कमीनेपन में आपका अपग्रेडश अपग्रेडेशन हो गया है। <laughs> चमचा तारीफ करने की आड़ में पेंच मार रहा है, पर अभी खुशी मनाने का टाइम है, इससे बाद में निपट लूंगा।
हा हा हा, कितनी बेहतरीन लग रही है ग्रीन माम्बा की हरी भरी माम्बा फोर्स। यह और भी बेहतरीन नजर आएगी जब छोटे छोटे हरे हरे बच्चों की फौज पूरे गर्भगृह में दौड़ती भागती नजर आएगी। <laughs> गुस्ताखी माफ आका, पर अब इस उम्र में आपको यह शौक शोभा नहीं देता। तेरे दिमाग में घोड़ों की जगह जो खच्चर दौड़ रहे हैं उन्हें लगाम लगा चमचे, मैं इन बच्चों की बात कर रहा था। ओ <laughs> गलती हो गई आका, मैं हर बार की तरह कुछ और ही समझ बैठा। माम्बा के इशारे पर उसकी माम्बा फोर्स बच्चों पर ऐसे टूट पड़ी जैसे मुर्गी के दड़बे में बिल्ली घुस गई हो। हुफ, ये क्या हो रहा है यार? हम तो यहाँ बच्चों को रिफ्रेशमेंट सप्लाई करने आए थे, पर यहाँ तो अलग ही तमाशा चल रहा है। हमें बच्चों को बचाना होगा। बॉबी, चेरी, टफी। पर कैसे? बिना किसी की मदद से हम यह नहीं कर सकते। मदद डमलू लेकर आएगा। डमरू क्या करेगा? डमरू सेक्टर सेवन एट सिक्स में एक तोते को जानता है जो हमारी मदद कर सकता है। खी खी, डमरू तोता, एक तोता हमारी क्या मदद करेगा? चच्चा, लेकिन च... मैं अपने चाचा जी को बुला कर लाती हूँ, अब वही हमारी मदद कर सकते हैं। चाचा, लेकिन चाचा जी भी क्या करेंगे? तू अपने दिमाग पर जोर मत डाल, जितनी स्पीड से यह सारे खेल केले खा सकता है खा और छिलके मुझे दे। <laughs> यह तुमने मेरे मतलब की बात की, वैसे भी मुझे डर के मारे भूख लग गई। चबड़ चबड़ चबड़, जब तक मदद नहीं आती हमें ही हमें ही इनको रोकना होगा और इसमें ये केले के छिलके हमारी मदद करेंगे। ये तो पहुंच ही गए हम तक। हमें भी बॉबी की मदद करते हैं, हम भी बॉबी की मदद करते हैं छिलके फेंकने में। माम्बा फोर्स पास आ रही है। टफी और जल्दी जल्दी केले खा। इतनी मोटी मेटल प्लेट किसने उखाड़ कर फेंक दी? पिद्दी पहलवान के होते हुए इन बच्चों को हाथ भी नहीं लगा सकते ये हरे केले। शाबाश पिद्दी पहलवान, यह सभी आम नागरिक हैं जिन्हें ऐसा बना दिया गया है। हमें इन्हें नुकसान नहीं पहुंचाना है। इन्हें ठीक करने का तरीका भी जल्दी ढूंढ लेगी टोपी चंद जासूस की टोपी। चिंता मत करो बॉबी, टफी, मैं अपने चाचा टोपी चंद और पिद्दी पहलवान को ले आई हूँ। शाबाश पिद्दी पहलवान, अब सीलिंग पर लगी तीन और मेटल शीट से इन्हें तीन तरफ से घेर ले। अभी लो टोपी चंद उस्ताद, ये तो अपने बाएं हाथ का खेल है। यह लो उस्ताद, इन सपोलों को कैद कर दिया, अब यह किसी को अपना शिकार नहीं बना पाएंगे।
ग्रीन माम्बा क्रोध की आग में जलकर लाल तांबा बन रहा था। तुम्हारी यह जुर्रत कि तुम ग्रीन माम्बा को, ग्रीन माम्बा का रास्ता काटो। ग्रीन माम्बा, तुम्हारी यह जुर्रत कि तुम ग्रीन माम्बा का रास्ता काटो। ग्रीन माम्बा का कांटा पानी नहीं मांगता और तुम लोग ग्रीन माम्बा का रास्ता काटने चले हो। अभी अपनी विषैली फूंक से तुम्हें भी अपना गुलाम बनाएगा माम्बा। डमरू आ गया, अपने तोते दोस्त को भी साथ ले आया। क्या मच मच मचा के रखे लाए लोग आ गए है बलमा पोपट। पेट की पेटी और पजामे के नाड़े कस लेने का, क्योंकि आ रेले हैं यारा दी टोली फाइटर टोड्स टोड्स एक्शन। परिचय अध्याय समाप्त, द्वादश खंड समाप्त क्रमशः। दोस्तों ये कॉमिक यहीं खत्म होती है। कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।